दोस्तों आज आप सभी का बहुत बढ़ा डाउट हम क्लियर करने वाले हैं आप सभी स्टुडेंट के पास एक बहुत बढ़ा डाउट था और वो डाउट दोस्तों आप लगों का ये था कि क्या सच में सर अगर हम पॉल्टेखनिक इंटरेंस एक्जाम देते हैं तो अगर हम हमने 400 अंकों में से अगर हमने मात्र 100 अंक भी ला दिये तो क्या सच में पॉलिटेक्निक में सरकारी कॉलेज मिल जाता है और सर क्या पिछली बेर का डाटा क्या था जिसके कारण आप ऐसा कह रहे हैं क्योंकि मैं आपको बताओं कि हम लोग जो है पॉलिटेक्निक इंटरेंस काउंसलिंग के साथ साथ आप लोगों का कॉलेज में एडमीशन के प्रोसेस से लेकर के सारी चीजों में इन्वॉल्व रहते हैं जिसके कारण हमें पूरे प्रोसेस के बारे में मालूम है और पिछली बार क्या मैं पिछली 5 साल का कटफ आपको दोस्तों बता सकता हूं कि आपको कितने नमबर पे सरकारी कॉलेज मिला था तो आए दोस्तों आज के इस टूथ को रिवील करते हैं और हम आपको बताते हैं कि आपको एडमीशन लेने के लिए आपको कितने अंगों की जरूरत होगी ठीक है तो फटा-फट आप दोस्तों हमारे चैनल पांड़ेशी 2.0 को सबस्क्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं ताकि आपको लेटस्ट वीडियो की जानकारी सबसे पहले मिला करें दोस्तों अगर हम आपकी यूपी पॉली टेक्निक इंटरेंस एक्जाम होता है उसमें जो है एक ही पैटरन आप लोगों का हमेशा स लहता है और उसके crappy से कैसे को से तो 25 क्ऩे संटेंस से आपकी अकेले क्याखश 15 कंट को मिलते हैं यूप का नुंक होते हैं इनमें प्रते को सहं के लिए फटे को समया 8 bes to 500 एक तोượngWारल को होतल है वो आपका हर category का अलग-अलग बनता है मतब कि आपका जैनरल का अलग-गटथ बनेगा ठीक है Cubc का अलग कटफ बनेगा आप स्सक्राइब का अलग कटफ बने आप लोगों के मान लेगा की कोई आपका भुत्पूर। विगार में वेगरा हैं उनका अलग कटफ बनता है freedom fighter वेगरे का अलग कटफ बनता है ठीक है इसके अलामा अगर कोई girl candidate है या फिर अगर कोई विकलांग candidate है तो उनके लिए अलग कटफ बनता है ठीक है तो हर व्यक्ति के लिए अलग-अलग सीटे आपकी निरधारीच की जाती है आपके पॉलिटेखनिक में ठीक है अब मैं बताता हूं कि कैसे आपका कॉंसलिंग होता है सबसे पहले आप यह जाने कि अगर आप जेनरल कैटेगरी से बिलॉंग करते हैं और अगर आपके पास का सर्टिफिकेट नहीं है तो निश्चित तोर पर आपका कट अफ हाई जाएगा उसमें कोई समस्य की बात नहीं है लेकिन आपको मैं बता दू कट अफ उतना भी हाई नहीं जाता विकॉज आज कहां यह देख रहे हैं कि पॉल्टेकनिक इंट्रेंस एक्जाम्ट का फॉर्म जो है वो काफी कम फिल किया जारे तो यह रियालिटी है दोस्तों आप इसको आपके अल्ड़ी चेक कर सकते हैं वेबसाइट पर अभी तो कुछ दिन पहले मैं आपको बताऊं कि डेटा जो है आपके जीकॉप के द्वारा जारी किया गया था तो जो डेटा आपके बहुत जादा है तो कॉलेज सबको मिलेगा और मैं एक राज की बात बताऊं दोस्तों यह आपका जो सौ अंक मैंने लिखा है इस पे सच में कॉलेज मिला हुआ है आपको टेंसन लेने की जोरत नहीं है इस सौ नंबर पे भी मैं आपको बताऊं कि अभी मैं आपके पास 20 से सौ नंबर है या फिर कम नंबर है मान लीजे आपके पास तो फर्स्ट राउंड में ही मिल जाएगा जोरूरी नहीं है लेकिन चुकि फर्स्ट राउंड में आम तोर पे उन्हें कॉलेज मिलता है जिनके अंक ज्यादा रहते हैं एक वाद आप समझ जाईएगा मतलब कि कॉलेज सबका मिलता है कोई समस्य के बाद दोस्तों आप लोग की नहीं है ठीक है फर्स्ट राउंड में दोस्तों आप लोग का इतना कॉलेज अलॉर्ट होता है कोई घवराने की जोरूरत नहीं है लेकिन जो सेकंड राउंड होता है थर्ड राउंड होता है उनमें मैं आ बता देता हूं कि only आपके पास only आपके पास दोस्तों 10 option रहते हैं और इनी 10 options में से आपको यह choose करना पड़ता है दोस्तों कि आपको जो है किस college में जाना है तो अगर आपके इन 10 options में थे यह 25 college जो मैं आपको बता रहा हूं जहां पे आपका cut-off बिल्कुल ही कम जाता है अग इस चित तोर पर आपको दोस्तों सरकारी college लेने से कोई रोक ही नहीं सकता बिल्कुल कोई नहीं रोक सकता दोस्तों कि इस बार जो है क्या हुआ है पिछली बार से दोस्तों कि हर college में जब मैं भी पढ़ता था दोस्तों तो government for technique देवरिया में अब तो सीटे दोस्तों कम थी लेकिन इस समय क्या हुआ है कहीं कहीं 120 हो गई है जैसे अलेक्ट्रिकल में 120 हो गई है 75 सीटे आपके electronics में भी हो गई है तो बही यहां पी आप यह देख लोंकि आपके सीटे बढ़ी ना कम से कम 15 सीटे बढ़ गई तो आपका 60 से आपका 75 तक क होने वाला है अब जो है बहुत जादे विद्यार थी आपके private polytechnic college में नहीं भटकेंगे और निश्ची तोर पर उन्हें सफलता मिले कि सरकारी polytechnic college में उनका admission हो करके रहेगा आपको विल्कुल tension लेने की ज़रूरत नहीं है ठीक है तो फटा फट दोस्तों बता दीजिए कि आपको वीडियो कैसी लगी और counseling related information के लिए या अन्य किसी भी information के लिए दोस्तों आप क्या कर सकते हैं हमारे YouTube चैनल fantasy technical 2.0 को subscribe कर सकते हैं bell icon को press कर सकते हैं ताकि आपको latest video की जानकारी सबसे पहले मिला करें इसलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे next video में